NUMERICAL ANALYSIS में NUMERICAL मेथड्स को सॉल्व करते हैं तो देखो न्यूमेरिक NEWTON RAPHSON METHOD उसमें है एक मेथड, तो उसको कैसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले क्या करना होगा, हमें जो इक्वेशन दी हुई है उसका हम ग्राफ ऐसे रफली खींच लिया। लेट सपोज उसका प्रिंसिपल अभी देख रहे हैं कि उसका क्या ये फॉर्मूला कैसे निकल के आया। तो उसमें सबसे पहले हमें इनिशियल वैल्यू गेस करनी होगी। एक्स नॉट की वैल्यू हमने लेट सपोज यहाँ पे कोई भी वैल्यू एक्स की वैल्यू गेस कर लिया, तो उस पर हमें उस, उस कर्व पे इस पॉइंट पे हमने टेंजेंट निकाला। टेंजेंट जहाँ पे वो एक्स एक्सिस को कट कर रही है, लेट सपोज वो एक्स वन पे कट कर रही है, तो एक्स वन की वैल्यू हमने निकाल ली। एक्स वन के करस्पॉन्डिंग अब हमें उस कर्व पे पॉइंट निकालना होगा, तो वाई एक्स वन निकल आया या एफ एक्स वन निकल आया। तो ये एक पॉइंट जो होंगे क्या होंगे, X one comma F X one, ये पॉइंट निकल आया। ये पॉइंट पे हमने टेंजेंट खींची तो हमें ये पॉइंट निकल आ गया, ये पॉइंट निकल आया। तो इस तरीके से हम देख रहे हो, देख रहे हैं इनिशियल गेस से हम रूट के करीब पहुंचते चले जा रहे हैं। तो हमें जो रेडीमेड फार्मूला जो है, अगर हमें एक्स नॉट पता है तो नेक्स्ट वाला अप्रॉक्सीमेट रूट, या हमें एक्स वन पता है तो हमें एक्स टू पता हो जाएगा। तो उसका रेडीमेड फार्मूला जो है वो क्या होगा, X one is equal to X naught minus F X naught divide by F X F dash X naught. X two क्या होगा, बस अपडेट करना होगा यहाँ पे, यहाँ पे वन की जगह टू रखना होगा और जीरो की जगह वन रखना होगा। X one minus F X one divide by F dash X one. तो देखो यहाँ पे NEWTON RAPHSON METHOD में सबसे पहले क्या करना होगा, सबसे पहले एक्स नॉट हमें फाइंड करना होगा, उसके which is closest to the root. ठीक है, अब क्लोजेस्ट कैसे पहुँचेंगे, तो विच गिव्स अपोजिट साइन वाला लॉजिक जो हमने बाइसेक्शन में सीखा है, वही अपोजिट साइन वाला लॉजिक से हम लोग रूट के करीब पहुँच जाएंगे। तो हमने एक्स वन की वैल्यू इस फॉर्मूले से निकाल लेंगे। अगर एक्स नॉट की वैल्यू निकालना है तो वो तो हम निकाल गेस कर लिए हैं। अब देखो एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन यहाँ पे ये है, find the real root of the equation this x cube minus three x plus one is equal to zero by NEWTON RAPHSON METHOD, correct up to four decimal points. Okay, यहाँ पे y is equal to f x is equal to x cube minus three x plus one is equal to zero हो गया। ठीक है, अब एक्स नॉट हमें सबसे पहले इसमें गेस करना रहता है, उसके लिए हम लोग अपोजिट साइन लॉजिक यूज करेंगे। अब यहाँ पे हमने उन्होंने सबसे पहले यूज किया जीरो और वन पे, यहाँ पे प्लस पॉजिटिव मिल रहा है, यहाँ पे निगेटिव मिल रहा है, इन्हीं के बीच में रूट लाई करेगा। लेट सपोज जीरो और वन के बीच में पॉइंट, कोई पॉइंट पॉइंट फाइव ले लिया, पॉइंट फाइव पे वैल्यू हमें हमने देखी तो वो निगेटिव मिल रही है, यानी कि वन और पॉइंट फाइव के बीच में, यानी कि जीरो और पॉइंट फाइव के बीच में रूट लाई करेगा। ठीक है, तो जीरो और पॉइंट फाइव के बीच में राइट करेगा, यानी कि पॉइंट फाइव से जीरो की ओर और बढ़े आगे, तो जीरो पॉइंट फोर पे देखा वो भी निगेटिव दे रहा है, जीरो पॉइंट थ्री पे देखा वो वो क्या दे रहा है पॉजिटिव, यानी कि पॉइंट फोर और पॉइंट थ्री के बीच में रूट लाई करेगा, क्योंकि इन्हीं दोनों पे हमें अपोजिट साइन मिले हुए हैं, एक पे निगेटिव मिल रहा है एक पे पॉजिटिव मिल रहा है। तो एक्स नॉट लेट सपोज हमने जीरो पॉइंट थ्री ले लिया, ठीक है, क्योंकि वही जीरो और पॉइंट थ्री के बीच में जो सबसे जो क्लोजेस्ट हो गया वही रूट के सबसे क्लोजेस्ट होगा point. X naught is equal to point three लेके एक्स वन की वैल्यू हम लोगों ने निकाली, इस फॉर्मूले पे एक्स नॉट की वैल्यू रखा, एक्स वन की वैल्यू क्योंकि एफ एक्स तो हमें पता ही है, तो एक्स वन की एक्स वन की वैल्यू हमने ये निकाली, ठीक है। अब एफ एक्स वन की वैल्यू हम लोगों ने निकाली, उसके बाद तो हम ये देख रहे हैं कि यहाँ पे मतलब एक्स वन की वैल्यू ये निकाली, उसके बाद हम लोगों ने एक्स टू की वैल्यू कैसे निकालेंगे, इस फॉर्मूले का यूज करेंगे। इसी फॉर्मूले में हम लोग अपडेट कर देंगे, वन को टू कर देंगे, एक्स नॉट की जगह वन रख देंगे। यहाँ पे वैल्यू निकाली, एक्स टू की वैल्यू निकाली, तो ये निकल निकल के आई। तो हम इस तरीके से आगे फर्दर प्रोसीड करते हैं। तो हमें फोर डेसिमल पॉइंट्स तक निकालना होगा, तो वो जो सॉल्यूशन होगा वो हमारे पास वो ये इस तरह का आ जाएगा, x is equal to zero point three four seven two. जब तक कि ये रूट पॉइंट के आगे चार डिजिट्स तक सेम ना आ जाएं तब तक हम इस इस प्रोसीजर को करते चले जाते हैं। पहले एक्स वन निकाला, फिर एक्स टू निकाला, फिर इस तरीके से जब तक ये वैल्यू नहीं निकल आती है तब तक हम लोग प्रोसीड करते हैं।